हेलो फ्रेंड्स आज मेरा टॉपिक है रेलबे क्रीपर प्लांट्स के उपर यह देखिए यह रेलबे क्रीपर की प्लांट्स है यह एक बेल की तरह यह प्लांट्स तैयार होती है आप इसे अपनी आकार भी दे शकते हो जिसे जिस तरह की आकार चाहिए उसे ये इस तरह की आकार में आ जाते हैं ये बहुत बहुत सुन्दर प्लांट्स होती है और ये जो है ये आपकी जो फ्लावर्स है ये आपकी मौर्निंग में ही खिलती है जैसे सुबह 7 बज़े से जैसे ही थोड़ा सा धूप निकलेगी 6-7 बज़े के अंदर ये खिलेंगे और दोफर के 12 बज़े तक ये फुल रहते हैं इस तरह से खिला हुआ फिर ये अपने आपी बंध हो जाते हैं इस तरह से तो इसे हम railway creeper की plants की नाम से जानते हैं और इसे हम morning glory की भी नाम से जानते हैं morning glory इसलिए कहा जाता है क्योंकि ये शुभा में इसके flowers होती है morning में flowers होती है फिर afternoon तक ये बंध हो जाती है इसलिए इसे morning glory कहते है अब इसके देखभाल कैसे करना है इसके देखभाल करना बरा ही आशान है यह बहुत hardy plants होती है यह ज़्यादा जल्दी इसकी death नहीं होती है इसे आप जैसे flowering की time होती है तब आप इसे अच्छी तरह से fertilizer दे दीजिए इसे ज़्यादा पसंद है बर्म अभी compose दिया हुआ है अभी इसकी flowering की time है तो जैसे flower सुरू होते हैं flower सुरू होते हैं आपकी end of March तक तो आप middle of March तक इसकी अच्छी तरह से flower की time में इसकी fertilizer दे दीजिए fertilizer देने से क्या होगा कि इसकी जो flowers है बहुत अच्छी खिले खिले से तयार होंगे और बहुत सुंदर color में तयार होंगे और बहुत सारे कलिया और flowers भी तयार होंगे देखिए इसमें बहुत सारे birds भी आ रहे हैं बहुत सारे birds है इसमें तो इस तरह से आप इसकी अच्छी तरह से fertilizer दे सकते हैं और अब इ इसकी है सन की रिकॉर्मेंट इसके सन के रिकॉर्मेंट बहुत ज्यादा होती है क्योंकि इसे सन बहुत ज्यादा पसंद है अगर आप इसे सन की जग यहां पर सनलाइट बहुत अच्छी तरह से आती है उसी जगह पर आप इसको रखते हो तो इसकी प्लांट बहुत अच्छी नहीं बनेंगे तो आप इसे पिल्कुल सण वाली जगह पे रखें जहाँ इसकी शण की रोश्नी सुरज की रॉश्नी बहुत सुंदर आती है उसी जगा पर आप इसे रखनी है और इसकी जो रिक्रोर्मेंट है पानी की इसकी की requirement बहुत ज्यादा होती है गर्मी के time में आप इसको 2 time पानी देंगे दो टाइम पानी देने से क्या होगा कि इसकी जो हरी पति है वो बिल्कल हरी भरी रहेंगे इस तरह से कि इस तरह से इससरी लिप्स जो है बिल्कुल हरी भरी रहेंगे और देखने में भी बहुत सुन्दल लगेंगे अगर आपका जैसे प्राइवेट घर है तो आप उसे घर के साइड में आप ऐसे इसको लगा दीजिए तो आप देखोगे कुछी दिनों में यह पिलकुल भर जाएंगे फ्लावर से देखने में बहुत सुन्दल लगेंगे क्योंकि गमले में इतना गमले में पौधे होते तो हैं बहुत सुन्दल लेकिन जमीन में जितना अच्छा होता है वो गमले में नहीं होता है तो आप इसे जमीन में लगा के देख सकते हों बहुत सुन्दल बहुत घना बन जाएंगे और यह प्लांट्स कभी मरते नहीं हैं यह काफी साल तक कप के साथ यूहीं चलते रहेंगे और इसकी जो आप पौधा किस तरह तयार कर सकते हो इसका पौधा तयार होती है दो तड़ा की एक तो जब इसकी जो ये इसकी टहनिया है ये टहनिया है जब ये टहनिया मोटी हो जाएंगी तो आप इसको काट के इसकी कटिंग करके इसके लगा सकते हो और दूसरी तो होती है और दूसरी तयार होती है इसकी सीट से इसमें आपका सीट तयार होते हैं बिल्कुल ब्लैक ब्लैक कलर की सीट तयार होते हैं उस सीट से भी आप इसकी पौधे तयार कर सकते हो तो मैंने ये पौधा तीन साल से लगा के रखा हुआ है बिल जो सर्दी के टाइम होती है, सर्दी के टाइम में यह जो प्लांट से बिलकुल सुख जाते हैं, मतलब पत्ते तो रहते हैं, लेकिन ज्यादा पत्ते नहीं रहते हैं, बहुत कम पत्ते रहते हैं, लेकिन जैसे ही आपकी फेवरारी खतम होती है, मार्च सुरू होती है, तब आ तो आप इस Plants को बड़ी अच्छी तरीके से अराम से लगा सकते हो कोई भी इसकी ज़्यादा परिशानी नहीं है इसको ज़्यादा कुछ Featilizer की ज़रुत भी नहीं होती है बस इतना करना है कि इसे आपको अच्छी तरह से पानी देनी है बस इतना ही इसकी requirement है ठीक है फ्रेंट्स अगर आपको अच्छा लगे तो जरू लाइक और सब्सक्राइब किजए थैंक यू मैं फ्रेंट्स